तो मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल का आज पहला आम बजट पेश होगा। वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman आज अपना पहला बजट पेश करेंगी और इस बजट में राजकोषीय घाटे को काबू में रखने के साथ साथ आर्थिक वृद्धि और रोजगार बढ़ोतरी को गति देने पर सरकार का जोर रह सकता है। नौकरी पेशा लोगों के लिए महत्वपूर्ण आयकर के मोर्चे पर कर स्लैब में बदलाव की उम्मीद की जा रही है। दो हज़ार उन्नीस बीस के अंतरिम बजट में पांच लाख रुपए तक की आय पर कर छूट देने की घोषणा की गई थी और इस बार उम्मीद लगाई जा रही है कि क्या इस पर कोई ऐलान होगा इस बजट में या फिर नहीं। तो आज मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल का पहला आम बजट पेश होने वाला है। सुबह ग्यारह बजे से बजट भाषण जो है वो लोकसभा में शुरू होगा और आपको बता दें कि एक बड़े लक्ष्य के साथ मोदी सरकार इस बार उतर रही है। भारतीय अर्थव्यवस्था को पाँच ट्रिलियन डॉलर बनाने का लक्ष्य है और पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था दुनिया की बनाने का लक्ष्य रखा जा रहा है और इसके दौरान तमाम चुनौतियां भी मोदी सरकार के सामने रहने वाली हैं। और कल जो आर्थिक सर्वेक्षण पेश हुआ उससे जो एक चीज़ स्पष्ट है वो ये कि इस बार कृषि, किसानों पर और साथ ही साथ रोजगार पर अहम ध्यान मोदी सरकार का रहने वाला है। आर्थिक सुधारों को लेकर प्रावधान किए जाने की संभावना भी जताई जा रही है। आपको बता दें कि माना जा रहा है कि स्वास्थ्य और रोज, रोजगार सृजन के क्षेत्र में कई घोषणाएं की जा सकती हैं, क्योंकि मोदी सरकार रोजगार पैदा न करने के आरोपों को बीते कई सालों से झेलती हुई आ रही है। ऐसे में माना जा सकता है कि रोजगार को लेकर कई ऐलान इस बजट में हो सकते हैं, लेकिन इसके साथ ही साथ मोदी सरकार के सामने कई सारी चुनौतियां भी होने वाली हैं, क्योंकि अगर ज़्यादा से ज़्यादा रोजगार पैदा करना है तो अर्थव्यवस्था में अच्छा खासा पैसा निवेश करना होगा। ये एक बड़ी चुनौती कि आखिरकार उसके लिए फंड कहां से आएगा सरकार के सामने। तो न्यू इंडिया का एक सपना और न्यू इंडिया का ये बजट, जिसमें उम्मीद है कि रोजगार और बाजार से लगभग आठ प्रतिशत ग्रोथ का रोड मैप यहाँ तैयार किया जाएगा।
सबको मिलेगा पक्का मकान। दो हज़ार बाईस तक गरीबों को मिलेगा आशियाना। पच्चीस जून दो हज़ार पंद्रह को प्रधानमंत्री मोदी ने देश के गरीबों से एक वादा किया था और ये वादा था हर गरीब को दो हज़ार बाईस तक पक्का मकान देने का। पीएम मोदी ने कहा था कि दो हज़ार बाईस में देश की स्वतंत्रता की पचहत्तरवीं सालगिरह मनाने तक आवास योजना के तहत देश के सभी परिवारों के पास उनका अपना घर होगा। बजट का वक्त है, ऐसे में प्रचंड बहुमत के साथ सत्ता में लौटी मोदी सरकार से उम्मीदें कुछ ज्यादा है। तो सवाल ये भी पूछे जा रहे हैं कि अपने इस वादे पर अब तक कितनी खरी उतरी है सरकार। ग्रामीण विकास मंत्रालय की वेबसाइट पर मौजूद चौबीस जून दो हज़ार उन्नीस तक के आंकड़े के मुताबिक पीएम आवास योजना ग्रामीण के तहत एक करोड़ पचास लाख तिरपन हजार पाँच सौ बहत्तर घर बनाने का लक्ष्य रखा गया है, जिनमें से एक करोड़ सैंतीस हजार एक सौ उनचास घर बनाने की मंजूरी दी जा चुकी है, जबकि इक्यासी लाख पैंतीस हजार आठ सौ छत्तीस घर बनाए जा चुके हैं। एक फरवरी दो हजार उन्नीस को अंतरिम बजट में वित्त मंत्री पीयूष गोयल ने इस योजना के तहत दो हजार चौदह दो हजार अठारह तक ग्रामीण और शहरी इलाकों में कुल एक करोड़ तिरपन लाख घर बनवाने का दावा किया था। अंतरिम बजट में पच्चीस हजार आठ सौ तिरपन करोड़ के फंड का ऐलान भी किया गया था। दो हजार अठारह में छब्बीस हजार चार सौ पाँच करोड़ दिए गए। दो हजार अठारह के बजट में इंटरेस्ट सब्सिडी के लिए छह हजार पाँच सौ करोड़ फंड की व्यवस्था की गई थी, जिसका इस्तेमाल इंटरेस्ट सब्सिडी के लिए दो हजार बाईस तक होना है।
मैं समझता हूँ कि इसमें एक काफ़ी अच्छा काम कर रहा है और काम चल रहा है। और सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें इस स्कीम के लिए जो इंडस्ट्री चाहती थी कि जो अफोर्डेबल हाउसिंग के लिए एक इंफ्रास्ट्रक्चर स्टेटस दिया जाए इसको, वो मिल चुका है।
सरकार दो हजार बाईस तक सबको पक्के मकान के लक्ष्य पर काम कर रही है। केंद्रीय शहरी विकास मंत्री हरदीप सिंह पुरी की माने तो दो साल पहले ही सरकार इस लक्ष्य को हासिल कर लेगी। लेकिन तस्वीर का दूसरा रुख भी है जो इस योजना पर सवाल खड़े कर रहा है।
मेरा पैसा आप इसी को दिया गया,
महाराष्ट्र से दिल्ली पहुंचे ये हैं सदानंद धनीराज कोंजे, जो इन दिनों कागजों का पुलिंदा लेकर भटक रहे हैं।
वहाँ का पैसा वहाँ लगाना, वहाँ का पैसा मिला भी
महाराष्ट्र के भंडारा जिले के तुमसुर इलाके में रहने वाले सदानंद का नाम पीएम आवास योजना के तहत चयन हुआ था।
तो गिरा दिए इलेक्शन के पहले ही। कई बार
उनका दावा है कि उन्हें नए घर के लिए पुराने घर को तोड़ने के लिए कहा गया।
सामने
नए मकान के लिए पच्चीस हजार रुपए की पहली किश्त भी मिली, लेकिन बाद में नगर पालिका ने नई किश्त रोक दी।
समय नहीं है तो
ऊपर से पच्चीस हजार रुपए लौटाने का हुक्म भी सुना दिया।
ये वो फोटो है जिसमें इनका पहले मकान बना हुआ था। बताया गया कि प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत जो है आपका मकान बनाया जाएगा, इसको ढा दीजिए। तो इन्होंने ये मकान अपना तोड़ दिया। तोड़ने के बाद ये मकान ढहने के बाद कुछ इस तरह का तस्वीर सामने आई, जिसमें इनकी पत्नी भी शायद खड़ी है और ये खड़े हैं और उसमें ये मकान भी दिख रहा है कि स्ट्रक्चर चल रहा है, काम चल रहा है।
दुकान है पर पैसा नहीं है ना सर, पैसा कर्जा हो गया सर हमारे ऊपर में, इससे मंगना उससे मंगना, मकान
सदानंद का आरोप है कि इस चक्कर में उनका पुराना घर भी गया, नया घर भी नहीं मिला। नतीजा अब वो सरकारी दफ्तरों और नेताओं के चक्कर काट रहे हैं।
ना मकान मिला ना रोजगार मिला, मेरा तो सब कुछ छीन गया साहब जी, मकान भी छीन गया रोजगार भी छीन गया। ऐसी योजना कौन से काम की साहब जी जो गरीब के साथ में ऐसा हुए। इससे अच्छा नहीं थी तो मेरा झोपड़ा ही ठीक था ना साहब जी। पिताजी की जमीन है, स्टाम्प पेपर है मेरे पास।
इस योजना को लेकर सदानंद के आरोपों की जांच जरूरी है।
रजिस्ट्री है मेरे पास।
ऐसी घटनाएं अपवाद हो सकती हैं, लेकिन सरकार को सबक भी देती हैं कि इस योजना को कैसे प्रभावी ढंग से लागू किया जाए। दिल्ली से सैयद आमिर हुसैन के साथ टीम न्यूज नेशन।
और चलिए ज्यादा बातचीत के लिए हमारे तमाम सहयोगी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman के घर के बाहर से हमारे सहयोगी सैयद आमिर हुसैन हैं। इसके अलावा अविनाश भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। सबसे पहले सैयद आमिर का रुख कर लेते हैं। सैयद आमिर, कई उम्मीदें आम लोगों को इस बजट से हैं और कल जब आर्थिक सर्वेक्षण पेश किया गया तो एक दशा, एक नीति जो है वो तय होती हुई नजर आ रही है और ऐसे में माना जा रहा है कि किसानों के लिए और साथ ही साथ जल संकट को लेकर बड़े ऐलान इस बजट में किए जा सकते हैं।
बिल्कुल, जिस तरह से जल संकट एक बड़ी चुनौती है मोदी सरकार के लिए, मोदी सरकार में मोदी, प्रधानमंत्री मोदी ने भी माना कि जल संकट जो है आने वाले समय में बड़ी संकट बन सकता है, इसलिए अभी से इसके लिए प्रावधान करने होंगे और इसके लिए आज जो है बजटीय आवंटन किया जा सकता है। सरकार एक साल का रोड मैप दे सकती है कि, कि वो जल संकट को रोकने के लिए किस तरह के प्रावधान कर सकती है। दूसरी तरफ सबसे बड़ा मुद्दा जो है वो निवेश को लेकर के और रोजगार को लेकर के। आपको याद होगा लगातार विपक्ष जो है निवेश और रोजगार को लेकर के सरकार को घेरता रहा है, तो रोजगार सृजन करने के लिए निवेश चाहिए होगा, निवेश को, को लेकर के बढ़ा बढ़ोतरी हो सकती है, दरवाजे खोले जा सकते हैं निवेश को लेकर के।
जी
ए टी सी के अंतर्गत जो है निवेश डेढ़ डेढ़ लाख से ढाई लाख तक किया जा सकता है, ऐसी खबरें आ रही है। और जो आम आदमी है यानी सैलरीड क्लास है खासतौर पे, उसको राहत देने की उम्मीद है, पचास हजार तक टैक्स स्लैब में छूट मिल सकती है, ऐसी खबरें सामने आ रही हैं। दूसरी तरफ मैं आपको बता दूं कि जिस तरह से लगातार मांग उठती रही है कि सीनियर सिटीजन को टैक्स रिबेट मिलना चाहिए, वो आज इसकी घोषणा की जा सकती है। इसके साथ में जो किसान हैं, किसानों को उनकी आय बढ़ाने के लिए और साथ में उनको पेंशन से जोड़ने के लिए प्रधानमंत्री आज बजट में अपने यहाँ Nirmala Sitharaman बड़ी घोषणा कर सकती है। महिलाओं के लिए इस बार के बजट में बहुत कुछ खास होने वाला है जो आपको देखने को मिलेगा। इस समय मैं Nirmala Sitharaman के घर के बाहर ही हूं। आठ बज के पच्चीस मिनट पे वो यहां से निकलेंगी। नौ बजे वो पेटी आपको देखने को मिलेगी जिसमें बजट की सारी जानकारियां होती है, बजट पूरा होता है। उसके बाद दस बजे वो राष्ट्रपति भवन जाएंगे और ग्यारह बजे जो है संसद से भवन से अपना बजट पेश किया जाएगा। तो कहीं ना कहीं आम लोगों से जुड़ी हुई तमाम उम्मीदें हैं, लेकिन इस बार का बजट थोड़ा टफ भी हो सकता है क्योंकि जिस तरह से आठ आठ प्रतिशत के हिसाब से फाइव ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी दो हज़ार पच्चीस तक करनी है और दो हज़ार तीस तक दस ट्रिलियन डॉलर तक पहुंचना है, तो ये कहीं ना कहीं तभी मुमकिन हो सकता है जब थोड़े थोड़े हार्ड स्टेप्स लिए जाएं, वो सरकार ले सकती है। लेकिन ये भी जरूरी है कि जिस तरह से मैंडेट सरकार को मिला है, एक धन्यवाद बजट भी वो पेश कर सकती है, तो कहीं ना कहीं कुछ सेक्टर्स में रियायत मिल सकती है। खासतौर पर कॉर्पोरेट टैक्स को लेकर के छूट हो सकती है और उसका दायरा खासतौर से बढ़ाया जा सकता है। दो सौ पचास करोड़ से उसको पांच सौ करोड़ तक किया जा सकता है, जो पच्चीस परसेंट के दायरे में आता है।
जी बिल्कुल, तमाम ऐसी चीज़ें हैं जिनका प्रावधान यहाँ पर हो सकता है।
तो बहुत सारे ऐसी उम्मीदें हैं हर सेक्टर को।
कई चीज़ों में रियायत जो है वो आम लोगों के लिए दी जा सकती है।
और
इस बीच अविनाश भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अविनाश, कई चुनौतियां हैं जिस तरीके से सैयद आमिर भी जिक्र कर रहे थे, सरकार जो है अपने पिछले कार्यकाल के दौरान विपक्ष के तमाम आरोपों का सामना करती रही है, खासतौर पर रोजगार को और निवेश को लेकर कई दिक्कतें सरकार के सामने पेश आई और अब रोजगार देने के लिए एक बड़ा निवेश करना बेहद जरूरी है, तो ये भी एक अहम चुनौती सरकार के सामने है। अविनाश, आप हमें सुन पा रहे हैं?
चलिए अविनाश का हम रुख करेंगे, लेकिन आमिर का एक बार फिर से रुख कर लेते हैं। आमिर, वही सवाल है कि रोजगार को लेकर विपक्ष के तमाम आरोपों का सामना सरकार ने किया और अब रोजगार बढ़ाने की कोशिश सरकार की तरफ से अगर की जाएगी तो एक बड़े निवेश की जरूरत अर्थव्यवस्था में होगी, जो कि एक बड़ी चुनौती है, क्योंकि जनता तो तमाम उम्मीदें लगाए बैठी है, झोली भर भर के वोट जनता ने दिए हैं और अब टकटकी लगाकर देख रही है कि आखिरकार बजट में उनके लिए क्या कुछ खास हो सकता है, क्या कुछ अहम प्रावधान हो सकते हैं।
मुख्य आर्थिक सलाहकार ने भी कल ये पॉइंट आउट किया था कि हमें निवेश बढ़ाना होगा, वित्तीय हालत तभी सुधर सकती है जब तक उसमें रोजगार सृजन ना हो। और जिस तरह से अभी आप तस्वीरों में दिखा सकते हैं, आपको लाइव इस समय तस्वीरों में दिखा रहे हैं, ये तस्वीरें हैं। अभी हालांकि गाड़ी निकली है लेकिन गाड़ी में निर्मला नहीं है, इसका मतलब थोड़ी देर बाद वो निकलेंगी। लेकिन मैं जो बता रहा था कि जिस तरह से पॉइंट आउट किया था सुब्रमण्यम ने कि मुख्य आर्थिक सलाहकार जो है उन्होंने कहा कि जब तक निवेश नहीं बढ़ेगा, जब तक रोजगार नहीं बढ़ेगा, बढ़ेगा तब तक हम आर्थिक गति को तेज नहीं कर पाएंगे। वो एक अहम मुद्दा होगा इस बार के बजट में। बजट में ये खासतौर पर पांच साल का खाका एक तरह से सरकार देने की कोशिश करेगी। हालांकि ये एक साल का बजट होता है लेकिन पांच साल की तस्वीर आपको जरूर इसमें दिखाई देगी। सरकार के सामने सबसे बड़ी चुनौती यह है कि जो विदेशी निवेश आता है उसमें भी लगातार कमी है, उसमें भी कमी लगातार होती जा रही है। तो क्या एफ डी आई जो लागू किया गया कई क्षेत्रों में एफ डी आई हंड्रेड परसेंट है, तो क्या उससे फायदा नहीं हो पहुंच पा रहा है? क्या उत्पादन जो है उत्पादन उस लेवल पर नहीं पहुंच पा रहा है?
बिल्कुल, तमाम चुनौतियां हैं जिन पर काम करना है इस बार सरकार को, और बजट को भी इस तरीके से तैयार किया गया है कि तमाम चीज़ें जो हैं वो ध्यान में रखी गई हों।
अगर हमें चाइना की इकोनॉमी को
फिलहाल आप दोनों हमारे साथ बने रहिए, आपका आगे भी रुख करेंगे, रुक रहे हैं कुछ पलों के लिए, फौरन लौटेंगे, आप बने रहिए हमारे साथ।